COVID-19 को वुहान से पूरी दुनिया में फैलाने पर जब अस्ट्रेलिया ने चायना के खिलाफ एक इंटरनेशनल लेवल की जांच की मांग की वो ऐसा टर्निंग पॉइंट था जहां से अस्ट्रेलिया और चायना के रिष्टे जितने खराब होते गे भारत और अस्ट्रेलिया उतने ही करीब आते गे जहां एक तरफ चायना ने अस्ट्रेलिया को पनिश करने के लिए अस्ट्रेलिया को दंडित करने के लिए अस्ट्रेलिया से आने वाले हर एक प्रोड़क्ट और आइटम के उपर एंटी डंप्रिंग ड्यूटित होपना शुरू कर दिया पहले से ज दोनों देश पीछे मुड़कर नहीं देख रहे हैं। अस्ट्रेलिया दूसरा ऐसा देश है जो भारत के बहत तेजी से करीब आया है। अस्ट्रेलिया के जो भारत में अमबेस्डर हैं उन्होंने इसी बारे में स्टेटमेंट दी है। उन्होंने भारत के पहले परदान मंतरी जोहरलाल नहरू को गसीट लिया है। हलांकि रश्या यूखरेन विवाद को हैंडल करने का काम तो मूदी सिरकार कर रही है। रफ्रेंस की लैब की स्क्रीन के उपर दा टाइम्स आफ इंडिया के आर्टिकल का स्क्रीन शॉट है। जिसके मताबिक अस्टेलिया का कहना है कि रश्या यूखरेन मसले को लेकर जो इंडिया की पोजीशन है जो इंडिया का रुख है उसको अस्टेलिया बहुती अच्छे से समझता है। और जो जुआहरलाल नहरू की डॉक्टरीन थी वो बहुती सेंसिबल, समझधार और अकलमन थी। अस्टेलिया के भारत में अमबैसडर बैरी ओफरेल पिछले कल एक इवेंट को संबोधित कर रहे थे जिस दुरान उन्होंने का कि अस्टेलिया भारत की स्थिति को समझता है। मुझे ये तथ्च शह मिलता है कि 65 साल पहले भारत के परधान मिंतरी नहरू ने एक बोटी समझदार सिद्धान्थ की रूप रेखा तियार की जिसमें उन्होंने का कि भारत दूसरे देशों को कंडेमन करने के बिजनस में नहीं है। यानि भारत दूसरे देशों की निंदा नहीं करने वाला बलकि भारत ऐसी परिस्तितियां बनाने का काम करेगा जिसमें समाधान खोजा जा सके अस्टेलियन अमबैसडर बैरी ओफरेल यहांपर 1956 की हंगेरियन रेवलिशन की तरफ इशारा कर रहे थे जब सोवीट उनियन की फोर्सेज ने हंगरी में गुसकर वहांपर military operations करके वहांपर pro-Soviet government बनाई थी तब भी हंगरी के कई सारे आम नागरिक सोवीट उनियन की पाउरफुल सेना से लड़ते लड़ते मारे गए थे Soviet Union की आलोचना और निंदा करने का भारत के उपर उस सामे भी Western देशों का काफी pressure था लेकिन भारत ने तब भी ऐसा करने से मना कर दिया था और कहा था कि निंदा करने की बज़ाए भारत मसले का समधार निकालने का काम करेगा Australian Ambassador अपनी statement से उसी तरह विशारा कर रहे थे और जो भारत में अजादी के बाद से ही एक तरह की non alignment और neutral foreign policy अपनाई है उसकी तारीफ कर रहे थे जिसका श्रे उन्होंने तब के Prime Minister जोहरलाल नहरू को दिया इसके लावा उन्होंने भारत अस्ट्रेलिया ट्रेड पैक्ट और जियो पॉलिटिकल चेंजिस के बारे में भी बोला खैर वैसे भारत की non alignment की policy का श्रे क्या आप जोहरलाल नहरू को देंगे हाँ या फिर नहीं नीचे कमेंट करके अपनी राय जुरूर बताए